नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चनल एपी टेक पर दोस्तों आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत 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 बीडियो लेकर आए हूं जो कि है वट्सअब के वारे में दोस्तों वट्सब अपना जो सपोर्ट कुछ डिवाइस पर बंद करने वाला है जैसे इसमा अपना एंड्रोइड हो गया और आइफोन हो गया तो दोस्तों मैं इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा कि कौन-कौन से मदब डिवाइस पर जो है वट्सब अपना सपोर्ट बंद करने वाला है तो आप सभी से रिक्वेस्ट है इस वीडियो के स्टार्ट करने सब्सक्राइब कर दिजिएगा और वीडियो को लाइक कर दिजिएगा तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं दोस्तों तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एंड वाट्सब के बारे में जो वाट्सब है वह अपने मतलब नए साल में जा रहा है कुछ डिवाइस साल भी वाटसप ने अपने कुछ वाटसप ने कुछ डिवाइस पर जो है सपोर्ट बंद किया था जैसे आप जानते होंगे विंडोस और ब्लैक पेरी पर उसने बंद कर दिया था अपना सपोर्ट वैसे ही नए सब्सक्राइब लिए साल में भी करने जा रहा है तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताओंगा कि वह कौन कौन rebel करें जिन पर वह दोस्तो आइफोन 4 पर अपना सपोड़् बंद करेगा अब बात करते हैं कि ज़िन के पास इस से उपर का मोडल एफोर से जैसे ऐफोन 4S iPhone 4 iPhone 5 iPhone 5S iPhone 5C और iPhone 6S और iPhone 6S तो दोस्तों इसमें जो है इसमें नहीं बंद करेगा इस मतलब इन डिवास बर नहीं बंद करेगा इसे अब आप डेट करेना आपका इन डिवास पर चलेगा what's up अब बात कर लेते हैं कि Android के कुंसे डिवास पर बंद करने वाला है what's up जो है अपना support तो दोस्तों वोए है अब वे जिसे मनें आपको बता दिया 4.03 4.0 3 इन पर वर्जन 4.0 3 वर्जन पर बंद करेगा जैसे होगा जो डिवाइसे साते हो हो है HTC Desire LG Optimus Black Motorola Droid Samsung Galaxy 2 S2 S2 तो दोस्तों इन पर अपना सपोर्ट बंद करेगा और दोस्तों कुछ अपडेट्स भी आ रहे हैं WhatsApp की तरफ से जो की है कि जो नए साल में वर्टस अप को जो है कुछ नए अपडेट देने वाला है जिसमें आपको फोटो और वीडियो कोपी एक करके एक दूसरे चैट में सेर कर पाएंगे वहीं दोस्तों फोटो और वीडियो कोपी करने का फीचर नहीं है अलंकि इस फीचर की सेटिंग फिलहाल बीटा वर्जन में चल रही है दोस्तों यह चोटा सब्डेट था अगर आपको मेरा वीडिया वीडियो पस मलब अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइ